क्या दिक्कतें आ रही हैं सोमवती जी?
पानी की व्यवस्था नहीं है।
पानी की बहुत दिक्कत है।
कितनी पुरानी बस्ती है ये?
समझ लो चार जैसे खटिया में रख के ऐसे ले गए थे। तुम पैदल नहीं आ पाओगे।
कभी नहीं देखा वो वोटन का समय है तो मड़ई आ रहा है।
यहाँ से लोगों का निकलना मुश्किल हो जाता है।
गया कोई कोई नहीं आता।
कोई नहीं आता इधर।
Hamirpur के सुमेरपुर नगर पंचायत में हम घूमे तो यहाँ हमें कई चौंकाने वाली चीज़ें पता चली। लोगों के पास सड़क नहीं है उनके घर तक जाने के लिए, बरसात के मौसम में पानी भर जाता है, ना बिजली के खंभे। इस इलाके में एक बिजली का खंभा सिर्फ हमको नज़र आया, उसके बाद बिजली का खंभा भी नहीं है। पानी की तमाम दिक्कतें हैं। जो यहाँ के मौजूदा अध्यक्ष थे, जो कि congress पार्टी के थे, आनंदी पालीवाल, वो अब नहीं रहे। लेकिन हाँ, उनके बारे में लोगों ने आ, कई ऐसी चीज़ें जो हमको ऑफ कैमरा बताई हैं कि वो बहुत दबंग किस्म के थे, उनसे लोग डरते थे। कई लोग कैमरे पर उनके बारे में बोलने से भी इनकार कर रहे हैं। तो हमारे साथ कुछ पब्लिक है यहाँ की रहने वाली है, बहुत परेशान है, उनसे जानेंगे कि क्या-क्या समस्याओं से वो जूझ रहे हैं। आपका नाम?
सोमवती दीदी।
क्या दिक्कतें आ रही हैं सोमवती जी?
पानी की व्यवस्था नहीं है। पानी जैसे इधर उधर किसी के पास बोर है, चार सौ का महीना लेते हैं, पानी वहीं से लेते हैं पीने के लिए।
हाँ हाँ। और यहाँ सड़कें भी नहीं है।
नहीं, रोड नहीं है इधर।
पाँच साल में कोई काम नहीं हुआ यहाँ?
पाँच साल की न जाने कई पंचवर्षीय जीते हैं, यहाँ कुछ व्यवस्था नहीं है।
कोई काम नहीं, कुछ भी।
हम यहाँ खुद पंद्रह साल से रहते हैं यहाँ। पाँच है।
मतलब पंद्रह साल से जो हालात ऐसे दिख रहे हैं ऐसे ही है।
हाँ, बस ऐसे हैं दीदी, ऐसे है। अभी एक आदमी बरसात में टंकी में गिर गया था यहीं संतोष, तो समझ लो चार जैसे खटिया में रख के ऐसे ले गए थे अस्पताल।
हाँ हाँ हाँ।
चौमासे में गाड़ी में
अच्छा, अंदर एम्बुलेंस वगैरह कुछ नहीं आ पाई?
चार आदमी पकड़ के खटिया ना, कुछ नहीं आएगी यहाँ। तुम पैदल नहीं आ पाओगे, जब जूता हाथ में लोगे तभी धरा पाओगे।
अच्छा अम्मा, आप बताओ क्या समस्याएं हैं, क्या दिक्कत?
यही समस्या है और का समस्या है, पानी की बहुत दिक्कत है।
कितनी पुरानी बस्ती है ये
ये हमका छः सात साल हुई गए हमका रहत यहाँ पे।
यहाँ पे? तो यहाँ पे कोई पालिका वाला, पंचायत का कोई आया यहाँ? अध्यक्ष आए?
कोई नहीं कभी नहीं देखा वो वोटन का समय है तो मड़ई आ रहा है कि हमको दो हम कराएँगे।
अध्यक्ष आए कभी देखे उनको कहीं? हम्म हम्म।
और जहाँ ले लीने जीत गए सो काम खत्म।
अभी हमें आगे पता चला एक महिला का बेटा की मौत हो गई थी पानी की किल्लत की वजह से।
हाँ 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 ओके बेचारे के छः बिटियन पाँच बिटियन के ऊपर एक लड़का रहा है।
सिर्फ एक लड़का था,
एक लड़का था।
पानी की वजह से हो गई।
हाँ।
तो सुनने में आया यहाँ के जो अध्यक्ष कई लोग नहीं बोले उनके बारे में, हमने बहुत से लोगों से पूछा, बोले कि वो थोड़े दबंग हैं, हम उनसे डरते हैं।
हाँ।
तो क्या कितनी सच्चाई है इस बात में?
है, मजबूरी में ही आदमी डरता है। जब गरीब है वो उनकी नहीं कोई सुन रहा, बोलेंगे तो फिर यहाँ कौन सुनने आएगा, कुछ भी करके चले जाएंगे।
अच्छा, भैया आप बताना कैसा यहाँ हम आए, हमारी गाड़ी भी वहाँ पे दूर खड़ी हुई है, हम अंदर नहीं आ पाए।
जी।
तो यहाँ पे 5 साल में कुछ भी काम, मतलब एक ऐसा काम नहीं, एक भी काम नहीं हुआ क्या?
यहाँ पर ऐसा है कि यहाँ पर देख रही हैं आप एरिया किस टाइप का है। यहाँ पर बरसात में इतनी बुरी हालत हो जाती है कि यहाँ से लोगों का निकलना मुश्किल हो जाता है। और जो भी स्कूली लड़के होते हैं, बच्चे होते हैं, बुजुर्ग हो गए, पेशेंट हो गए, वो इतनी बुरी हालत हो जाती है उन लोगों की कि यहाँ से निकलना मुश्किल हो जाता है। और मच्छरों के लिए कीटनाशक जैसे दवाएं होती है, किसी भी तरीके का कोई छिड़काव नहीं होता है। और जैसे ही नेता आते हैं यहाँ के, जैसे ही चुनाव आते हैं, नेताओं की लैंग्वेज, उनका तरीका, सारी चीज़ बदल जाती है। वो कहते हैं कि यहाँ पे सारे विकास के जो मुद्दे हैं वो अहम रहेंगे, लेकिन होता कुछ नहीं है।
जो मौजूदा यहाँ के अध्यक्ष थे आनंदी पाल जी, क्या वो कभी भी किसी के दरवाजे पे गए हैं वोट मांगने के जीतने के बाद?
नहीं, वोट जीतने के बाद, चुनाव जीतने के बाद किसी के यहाँ मुझे नहीं लग रहा है कि वो गए हैं। वो अगर गए भी होंगे तो उन्होंने विकास के जो मुद्दे, जो वादे किए, वो वादे पूरी तरीके से फेल होते हुए नजर आ रहे हैं।
दादा आए दरवाजे पे वो कभी आप?
कभी नहीं, हमने देखा नहीं शक्ल कैसी है।
शक्ल कैसी है ये भी नहीं देखा?
ये भी नहीं देखा है आज तक।
और कभी कोई गाड़ी नगर पालिका की प- आ गई, पंचायत में से कोई आ गया, कोई कोई नहीं आता।
कोई नहीं आता इधर। ना।
तो कैसे जीवन यापन कर रहे हैं आप लोग?
सब कमाते हैं, खाते हैं बस।
आते हैं नगर पालिका से आते हैं, बस वो रसीद के
मैं उनका चाहिए मकान का टैक्स बस।
पाल जी आवत पाल जी आवत हैं।
अच्छा, तो इस बार आ, क्या दिमाग में सोच के वोट देंगे?
हाँ। अब का आज को वो पाछू पर हो आदमी तो ये कहने का दे का है वो तो वहाँ ठोक देंगे, काम खत्म। अब वो आवे चाहे ना आवे।
अच्छा, तो अ, ये तो पार्टी congress की पार्टी के थे जिन्होंने कोई काम नहीं किया। अन्य पार्टियों के भी उम्मीदवार होंगे, उनको भी अ, जिनको जिनको टिकट मिलेगा, अन्य पार्टियों से किसी से उम्मीद है? बीजेपी, सपा, बसपा, किसी से उम्मीद है कोई?
अभी तो कोई ज़्यादा ऐसी उम्मीद नहीं दिखा रही है, बस देखो कोई सामने आए प्रत्याशी तो समझ में आए।
अच्छा,
अभी कोई वैसा प्रत्याशी नहीं समझ में आ रहा है हमको।
बलाई बाजार के जयकरण सिंह हैं, ठाकुर हैं, वो आए थे तो वो कसम खा के गए थे, यहाँ सबका वीडियो बना के ले गए थे और कह रहे थे कह रहे थे कि अगर मैं जीत जाऊंगा, लाख खाड़ की मदद हो तो हमसे अभी करवा लो, लेकिन अगर जब जीत जाऊंगा तब मैं ये रोड बनवा दूंगा।
कौन सी पार्टी से थे वो?
बीएसपी से।
अच्छा, वो बीएसपी थे, उन्होंने मतलब वादा किया है?
हाँ, वादा किया, वीडियो बना के ले गए हैं इधर से सब लोगों की कि अगर मैं जीत जाऊंगा तो फिर बनवा दूंगा, अभी अगर मुझसे अगर लाख खाड़ की मदद हो तो ले सकते हो।
सुनने में ये भी आया है यहाँ पे कि यहाँ बहुत गुंडागर्दी है, हर दूसरे घर में कट्टे मिल जाएंगे, बिना कट्टे के कोई चलता नहीं है रात में।
वो तो सब झूठी ही है।
ये क्या क्या है ये, मतलब ये अफवाह है क्या है?
कुछ नहीं, सब ये
पंद्रह साल हो गए छोटे छोटे बच्चे यहाँ रहते रहते,
है दादा,
ये सब अफवाह है,
चाहे तुम बाहर सोते रहो, यहाँ कोई
ये सब अफवाह है?
हाँ।
यहाँ पर नहीं है चीज़ें।
प्रकार का डर नहीं है हमारे मोहल्ले में, गलत बात है।
नहीं नहीं, यहाँ नहीं, मतलब इस पूरे इलाके में, इस मोहल्ले की बात।
ना ही हमारे इस इलाके में तुम समझ लो कि ये छोटे छोटे बच्चे लेके चाहे तुम बाहर पड़ी रहो, यहाँ किसी प्रकार का डर नहीं है।
वैसे डर नहीं है कोई।
हाँ, कभी डर नहीं दीदी, अपनी आजमाई बात है, हम सोते हैं मजबूरी में रहते हैं बाहर तो जानते हैं।
हाँ हाँ।
तो सुना आपने, विकास के मुद्दे पर अगर बात करें तो यहाँ शून्य विकास हुआ है, विकास हुआ है। यहाँ के लोगों ने कहा है कि अध्यक्ष की तो उन्होंने जीतने के बाद से शक्ल तक ही नहीं देखी थी, ना उन्होंने कोई काम किया था। इस बार जो है यहाँ की जनता जो विकास करेगा उसको वोट देगी। नमस्कार, मेरा नाम है नैन्सी बाजपेयी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो नीचे कमेंट करें और अपनी राय रखें।